आज दोस्तों मैं बात करने वाला हूं साइगिन याल्चिन के बारे में। यह बंदा at the age of 32 self made billionaire बन गया। कैसे बना billionaire, कैसे बना self made billionaire at the age of 32, पूरी जर्नी डिकोड कर दूंगा। Business कौन से कौन से किए और billionaire बन गए, बात करेंगे। देखिए साइगिन याल्चिन की जर्नी शुरू होती है दोस्तों एट द एज ऑफ 13, 13 साल की उम्र का था तब फुटबॉलर बनना था। और फुटबॉल खेलते खेलते एक बार सोचता है कि फुटबॉल में टॉप 10 प्लेयर में आने की प्रोबेबिलिटी तो बहुत कम है, इनसे अच्छा है कि क्या मैं वर्ल्ड के टॉप 100 एंटरप्रेन्योर में आ सकता हूं कि नहीं आ सकता। एट द एज ऑफ 30 दोस्तों ये बंदे की सोच ये रही थी कि मुझे टॉप होना है किसी भी फील्ड में, टॉप 10 में वर्ल्ड में या फिर टॉप 100 में आना है किसी भी करियर को लेके। साइगिन को पता चल गया कि फुटबॉल से तो बॉस ये गेम बनना डिफिकल्ट है और थोड़ा बहुत फुटबॉल में लक बहुत सारी चीजें मैटर करती है। साइगिन ने 13 साल की उम्र में छोड़ दिया, फुटबॉल का काम छोड़ दिया और रिसर्च करना शुरू किया कि यदि एंटरप्रेन्योर बनना है, यदि बिजनेसमैन बनना है, टॉप 100 एंटरप्रेन्योर में अपना नाम लेना है तो क्या क्या करना पड़ेगा। तो पहले तो साइगिन याल्चिन को पता चला कि मुझे यूएस जाना पड़ेगा। साइगिन जर्मनी में था, साइगिन यूएस मूव हो गया। जर्मनी से दोस्तों यूएस ये बंदा मूव हो जाता है अपना एक, एक सबसे कह लीजिए टारगेट बना के कि बॉस मुझे तो टॉप 100 एंटरप्रेन्योर में आना है, दुनिया के टॉप 100 एंटरप्रेन्योर में आना है एट the age of 30। US move हो जाता है। यूएस मूव हो जाने के बाद दोस्तों मैं साइगिन याल्चिन का यहाँ पे आपको पहला छोटा सा Business बता रहा हूं। आप कह सकते हैं कि अर्निंग की शुरुआत बंदे ने एट द एज ऑफ 16 कर ली थी। कैसे की थी ये बता रहा हूं। देखिए हाई स्कूल की फी, कॉलेज की फी साइगिन ने खुद अपने पैसों से पे की। यूएस में एक तगड़ा कल्चर चलता है दोस्तों, यहाँ पे डीजे पार्टी का कल्चर। अब ये यहाँ पे क्या होता है कि आप यदि किसी बंदे को लेके आते हो ना किसी भी पार्टी में, तो जो डीजे पार्टी का होस्ट होता है वे आपको एक कमीशन देता है कि तू दो बंदे को लेके आया तो ये ले तेरे दो बंदे का कमीशन। अब साइगिन याल्चिन ने यहाँ पे स्टार्टिंग के टाइम पे ये अफिलिएट करना शुरू किया। जो डीजे पार्टी चलती थी सैटरडे संडे, वे पार्टी के लिए टिकट सेल करता था। और बाद में एक टाइम आने के बाद सिर्फ 6 महीने में दोस्तों साइगिन याल्चिन ने क्या किया, पैसे इकट्ठे किए। पहले अफिलिएट करके किसी और की पार्टी में ज्यादा से ज्यादा टिकट सेल करके पैसे इकट्ठे किए और खुद भी दोस्तों यहाँ पे सैटरडे संडे पार्टी होस्ट करने लगा। तो बॉस ऐसे पहली ये साइगिन याल्चिन के हिसाब से कह लीजिए अर्निंग की शुरुआत थी। मैं बात कर रहा हूं बॉस एक ऐसे बंदे के बारे में जो एट द एज ऑफ 32 billionaire बन चुका है। पहला काम क्या किया दोस्तों, सबसे पहला काम जर्मनी से यूएस मूव हो गया। यूएस मूव हो जाने के बाद अपना खर्चा निकालने के लिए, अपना फीस निकालने के लिए सबसे पहले अफिलिएट की डीजे पार्टीज की टिकट्स को डीजे पार्टी टिकट सेल करके कमीशन के थ्रू यहाँ पे अपना पैसा कमाने का एक सोर्स बना लिया और बाद में खुद की पार्टी होस्ट करना शुरू कर दिया। तो ये पहला अर्निंग का सोर्स हो गया बॉस। यहां से बॉस एक हिसाब से कह लीजिए शुरुआत हो चुकी थी साइगिन याल्चिन की पैसा कमाने की। सेकंड, अब मैं बात कर रहा हूं, साइगिन याल्चिन ने एक चीज देखी, यूएस में एक ट्रेंड चल रहा था। देखिए 13 साल की उम्र से दिमाग में क्लियर चीज थी, वर्ल्ड के टॉप 100 एंटरप्रेन्योर में अपना नाम आना चाहिए। अब यहां पे ट्रेंड देखता रहता था। साइगिन ने ट्रेंड देखा कि यूएस में ऑनलाइन चीजें सेल होने का ट्रेंड बढ़ रहा है, यूएस में ऑनलाइन चीजें सेल होने का ट्रेंड बढ़ रहा है, चीजें ऑनलाइन धीरे धीरे सेल हो रही है। दोस्तों मैं आज बात कर रहा हूं आज से तकरीबन 12 साल पहले की। 12 साल पहले साइगिन याल्चिन ने ट्रेंड देखता है। साइगिन देखता है कि यूएस में लुई विटॉन के बैग बहुत फेमस, लुई विटॉन के बैग बहुत फेमस। अब साइगिन ने क्या किया, चाइना देखा कि चाइना में सेम फर्स्ट कॉपी बन जाती है लुई विटॉन बैग की। बंदा चाइना पहुंच गया क्योंकि पैसे तो आ रहे थे, डीजे पार्टी होस्ट कर रहा था। साइगिन याल्चिन दोस्तों यूएस से चाइना मूव हो गया। चाइना मूव हो जाने के बाद यहाँ पे साइगिन याल्चिन ने कहा कि ये लो लुई विटॉन के बैग की डिजाइन बताई और बताया कि ये बैग की डिजाइन है, हमें फर्स्ट कॉपी चाहिए। और फर्स्ट कॉपी का पहला थाउजेंड ऑर्डर दोस्तों साइगिन याल्चिन ने क्या किया, चाइना से मैन्युफैक्चर कराया और मैन्युफैक्चर कराने के बाद यूएस में शिप कराया। शिप कराने के बाद एक वेबसाइट बनाई और ऑनलाइन पहली बार सेल करने के लिए डाला। पहले ही दिन में दोस्तों, पहले ही दिन में साइगिन याल्चिन ने थाउजेंड पर्स सेल कर दिए, क्योंकि लुई विटॉन के डिजाइन थी, लुई विटॉन की वैसे डायरेक्ट कॉपी नहीं की थी, थोड़ी बहुत मिलती जुलती कॉपी की थी, ट्रेडमार्क इशू ना आए उस हिसाब से दिमाग लगा, लगा के यहाँ पे बंदे ने क्या किया, अ, चाइना का माल उठाया और यूएस में सेल कर दिया। पहले ही दिन थाउजेंड दोस्तों यहाँ पे पर्स सेल हो गए। ऐसे दोस्तों छोटे मोटे ऑनलाइन में काम करने के बाद साइगिन याल्चिन के पास ten to twenty thousand dollar आ गए थे। टेन थाउजेंड डॉलर अराउंड आज के टाइम पे आठ लाख होते हैं, तब के टाइम पे पांच से छह लाख रुपए यदि मैं इंडियन करेंसी में बात करूं तो। अब ये बंदा एक और ट्रेंड देखता है, ट्रेंड ये देखता है कि यूएस में अमेजोन आ रहा था, अमेजोन का बूम चल रहा था, ऑनलाइन ई कॉमर्स सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म अमेजोन बन रहा था। ये बंदा एक और चीज नोटिस करता है कि यूएई एक उभरता हुआ मार्केट है, यूएई ग्रो कर रहा है, यूएई में एक भी ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म नहीं है। दुबई की मैं बात कर रहा हूं, United Arab Emirates Dubai famous है। साइगिन ने दोस्तों एक तगड़ा मूव लिया। मैं बात कर रहा हूं at the age of twenty two twenty three Saygin अब यूएस से मूव हो जाता है। जितने भी पैसे थे around ten twenty thousand dollar, ten thousand dollar exact amount था, टेन थाउजेंड डॉलर बैग उठाई और गया बंदा यहाँ पे दुबई। दुबई चला गया। दुबई जाने के बाद क्या किया, सबसे पहला काम किया, यहाँ पे कैफे में जाता था, कैफे में एक कॉफी लेता था और पूरा दिन कैफे में बैठा रहता था। पूरा दिन कैफे में कॉफी लेने के बाद बैठा रहता था क्योंकि पैसा सेव कर रहा था, वहां का वाईफाई यूज कर लेता था और लैपटॉप में वेबसाइट बना रहा था। और जितने भी यूएई के इन्वेस्टर थे, आपको भी पता है बॉस कि दुबई यूएई बहुत पैसे वाले लोग होते हैं, तो वहां से इन्वेस्टमेंट मिलना ईजी हो जाता है। और पूरी एक ब्लू ओशियन मार्केट थी कि यूएई में एक भी ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म नहीं है, तो पूरी ब्लू ओशियन मार्केट थी। यूएई के इन्वेस्टर को यहाँ पे किसी ना किसी तरह से रीच आउट किया, पहली फंडिंग उठा ली। देखिए बॉस, पहली फंडिंग उठाई तो इसके पीछे बहुत ज्यादा एफर्ट। पहले खुद एक बार ई कॉमर्स का काम कर चुका था, पर्स सेल करके चाइना से पर्स उठाए और यूएस में बेच दिया। अब ई कॉमर्स का थोड़ा बहुत तो नॉलेज बंदे को आ चुका था, थोड़ा बहुत नॉलेज था और पूरी ब्लू ओशियन मार्केट थी। देखिए एक अपॉर्चुनिटी के लिए बंदा कंट्री मूव करता है, ये कुछ हटके बात है ना। पहले टॉप हंड्रेड एंटरप्रेन्योर में आने का दिमाग में रखा था एट the age of thirteen, तो जर्मनी से यूएस मूव हो गया। अब एक बड़ी ब्लू ओशियन मार्केट देखी दोस्तों, दुबई आज आप जो देख रहे हो, दस बारह साल पहले दुबई वो चीज नहीं थी, दुबई सिर्फ शुरुआती स्टेज था, लेकिन कुछ बड़ा करना था, माइंड में क्लियर विजन था कि ये चीज बड़ी हो सकती है। बंदा यूएस से दुबई शिफ्ट हो गया बॉस, स्टार्टअप करने के लिए, Business करने के लिए। वह सारे जो उनके पहले Business चल रहे थे क्लोज करके दुबई में फंडिंग मिली, फंडिंग मिलने के बाद सिंपल सी बात है, पहला ही ई कॉमर्स स्टोर दोस्तों इस बंदे ने ओपन कर दिया, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ओपन कर दिया सुकर डॉट कॉम करके, S U K R dot com करके लॉन्च कर दिया। फंडिंग मिल गई, क्यों ही नहीं कर रहा था यूएई, किसी को पता ही नहीं था, तब ये बंदा यूएई में घुस गया था। अब कुछ ही सालों बाद दोस्तों, कुछ ही सालों बाद अमेजॉन बहुत बड़ा हुआ। अमेजॉन ने दोस्तों सुकर डॉट कॉम को 500 मिलियन डॉलर में परचेस किया, 500 मिलियन डॉलर में। और साइगिन याल्चिन का दोस्तों मेजोरिटी स्टेक था सुकर डॉट कॉम में। अब इस हिसाब से बंदे की दोस्तों hundred two hundred million dollar की कैश में नेटवर्थ, यानी कि लिक्विड पैसा hundred two hundred million dollar का बना लिया था बिफोर एज 30 दोस्तों, अराउंड 29 की एज तक यहाँ पे सुकर डॉट कॉम को सेल करके इतना तगड़ा अमाउंट साइगिन याल्चिन ने कमा लिया। एक पूरी ब्लू ओशियन मार्केट देखी, वहां पे Business शुरू किया। अब देखिए ये दोस्तों जर्नी थी साइगिन याल्चिन की मल्टी millionare बनने की, लेकिन billionaire बनने की जर्नी दोस्तों अब शुरू होती है। एक बार साइगिन याल्चिन को कार बेचनी थी, यूएई में घूम रहा था, कार सेल करनी थी, तुरंत पैसे की जरूरत थी, सोच रहा था कि ये कार निकाल के कोई एक नई कार परचेस करता हूँ, क्योंकि एक कंपनी सुकर डॉट कॉम उनकी सेल हुई थी। जब साइगिन यहाँ पे कार सेल करने के लिए आता है तब बहुत ही ज्यादा डिफिकल्टी महसूस होती है। अब बंदे के पास पैसे भी थे, सीरियल एंटरप्रेन्योर और टॉप 100 वर्ल्ड के फेमस एंटरप्रेन्योर में आना था, तो फिर साइगिन याल्चिन ने क्या किया, एक नया स्टार्टअप शुरू किया दोस्तों। इस स्टार्टअप का नाम था sell any car dot com. Sell any car dot com. Saygin Yalcin का एक गोल्डन रूल दोस्तों मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है, आज आपके साथ शेयर करता हूँ। ये गोल्डन रूल यही है, मेक सिंपल थिंग्स, चीजें सिंपल करो। यदि आप डिफिकल्ट चीज को सिंपल कर देते हो ना, फिर आप सफलता हासिल कर लेते हो। चीजें जब तक सिंपल नहीं होगी तब तक चीजें सफल नहीं होगी। साइगिन ने यूएई में पहली बार एक ऐसा car buy, used car buy sell का प्लेटफॉर्म लॉन्च किया, मार्केट प्लेस लॉन्च किया, जहां पे आप विद इन 30 मिनट आप आपकी कार सेल कर सकते हो। 30 मिनट में आप आपकी कार यदि साइगिन याल्चिन के सेल एनी कार डॉट कॉम पे जाओगे, उनके स्टोर है, जाने के बाद आप 30 मिनट में कार दोगे और आपको एक कार की वैल्यूएशन मिल जाएगी और आपको तुरंत कैश में पैसा मिल जाएगा। अब दोस्तों सेल एनी कार डॉट कॉम ने फंडिंग उठाई, यूएई में कार का आपको भी पता है कितना तगड़ा क्रेज है, दुबई आपको पता ही होगा कार के लिए फेमस है। अब ये दोस्तों सबसे बड़ा यूज्ड कार बाय सेल करने का प्लेटफॉर्म बन गया पूरे यूएई में सेल एनी कार डॉट कॉम। इस वजह से दोस्तों ये सेकंड उनका तब सबसे बड़ा वेंचर था और यही वेंचर ने दोस्तों साइगिन याल्चिन को billionaire बना दिया। यह बंदा दोस्तों रुकने का नाम नहीं लेता है, अपने अपने डिफरेंट मूव लेता ही जाता है, लेता ही जाता है, लेता ही जाता है। अब यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि देखिए billionaire बनने के बाद भी billionaire का जो स्टेटस होता है मेंटेन कैसे करता है, उनका एक फिक्स बजट है 10% का, कि मेरे पास जितना भी पैसा है 10% दोस्तों मैं लगा दूंगा यहाँ पे, साइगिन का बजट है कि 10% मैं सीड फंडिंग कर दूंगा। 10% का दोस्तों सारा अमाउंट साइगिन याल्चिन सीड फंड करता है, यानी कि जो नए नए स्टार्टअप शुरू होते हैं, लंदन में शुरू होता है, इंडिया में शुरू होते हैं, कहीं पर भी वर्ल्ड वाइड लगता है कि ये बड़ा यहाँ पे ट्रेंड बन सकता है, सीड फंडिंग कर देता है। सीड फंडिंग का मतलब है दोस्तों पहला ही फंड वे देता है, पहला फंड वे देता है तो यहाँ पे बड़ा तगड़ा रिटर्न मिलने की क्या होती है, इजी पॉसिबिलिटी होती है। तो इस हिसाब से दोस्तों साइगिन याल्चिन कुछ billionaire बना।
अब ये बंदा दोस्तों क्रेजी क्रेजी चीज करता है। रिसेंटली साइगिन याल्चिन ने एक बुक लॉन्च की, my children will be born rich. Billionaire बन जाने के बाद दोस्तों वे क्या कर रहा है कि यूट्यूब चैनल भी चला रहा है, साइगिन याल्चिन करके यूट्यूब चैनल चेक कर लेना। इंस्टाग्राम पे भी वे बंदा एक्टिव रहता है, साथ ही साथ पॉडकास्ट करता है, कभी-कभी, अ, टॉक शो देता है, और एक बुक लिख दी पूरी, my children will be born rich. तो ये बुक भी लॉन्च कर दी। मल्टीपल इनकम सोर्सेज में दोस्तों एक चीज नोटिस कर रहा था, साइगिन याल्चिन के मोर देन 20 इनकम सोर्सेज है, मोर देन 20 इनकम सोर्सेज है दोस्तों इस बंदे के। और इस हिसाब से एट द एज ऑफ 32 33 के अराउंड billionaire का स्टेटस मिल गया। आज साइगिन याल्चिन की एज है 38 39। तो ये billionaire की पूरी जर्नी दोस्तों मैंने आपके साथ शेयर कर दी। एट द एज ऑफ 13 एक दिमाग में एक लाइट हुआ, स्पार्क हुआ, बड़ा एक स्पार्क ऐसे जागा कि मुझे फुटबॉल प्लेयर नहीं बनना है, मुझे वर्ल्ड का टॉप 10 एंटरप्रेन्योर में आना है, फेमस एंटरप्रेन्योर में आना, आना है। और आज दोस्तों ये बंदे ने सही कर दिया। आज one of the youngest self made billionaire का लिस्ट जब निकलता है, टॉप 100 यंगेस्ट सेल्फ मेड billionaire, तब साइगिन याल्चिन का लिस्ट में नाम आ जाता है। तो ऐसे कुछ बंदे की जर्नी थी। चलिए वीडियो से वैल्यू मिली तो यार वैल्यू मत डालो। मोर ऐसे वीडियोस देखना चाहते हो तो कमेंट में लिखो मोर वीडियोस। और दोस्तों वेल्थ रिगार्डिंग नॉलेज लेना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरा एक न्यूज़ लेटर है वेल्थ करके, अ, कमेंट में मैंने लिंक दी, दे दी है, तो लिंक पे क्लिक करके साइन अप कर लेना, फ्री आपको वेल्थ रिगार्डिंग नॉलेज मिलता रहेगा। मिलता वो अगले वीडियो में। धन्यवाद। फ्रॉम Savan Sojitra.